डियर स्टूडेंट्स, मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने YouTube channel SCSedupoint पर। तो आज मैं आपके सामने बोर्ड एग्जाम कैप्सूल की श्रृंखला का अगला वीडियो लेकर हाजिर हूँ, जिसमें हम लोग देख रहे थे 2019 बोर्ड परीक्षा के अनसॉल्व प्रश्न पत्रों का हल, जिसमें हम लोग केमिस्ट्री के कुछ सवालों को हल करते हैं और आपको कुछ होमवर्क भी दिए जाते हैं। तो चलिए आज की क्लास हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, आज की क्लास में सबसे पहला सवाल है। यही पहले सवाल से आपको मिल जाएगा एक होमवर्क। तो आपको पहले सवाल से मैं होमवर्क क्या देने वाला हूँ, आप कान खोलिए और दिमाग से लिख लीजिए। क्या लिखेंगे? आज का आपका सबसे पहला होमवर्क है कि आप याद करके आएंगे सक्रियता श्रेणी घर से। याद रखिएगा, क्या याद करेंगे आप? सक्रियता श्रेणी और साथ-साथ उसके उपयोग। सक्रियता श्रेणी और साथ-साथ उसके उपयोग, ठीक है ना। ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा, सक्रियता श्रेणी। अगर आपको लिख सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में सारी सक्रियता श्रेणी क्रम से लिख दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, हम लोग सवाल पे चलते हैं अपने। हम सक्रियता श्रेणी मैंने आपसे कहा आप याद कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपसे पूछ रहा है कौन सा युग्म प्रतिस्थापनीय अभिक्रिया दे रहा है। प्रतिस्थापन का मतलब कल ही मैंने आपको बताया था, एक जो है दूसरे को प्रतिस्थापित कर देगा। अगर द्विविस्थापन है तो एक इसको करेगा, दूसरा उसको कर देगा, ठीक है। लेकिन प्रतिस्थापन अभिक्रिया में एक किसी दूसरे को हटाता है। तो चलिए हम इन सारे रिएक्शंस को लिखते हैं और चेक करते हैं कि कौन सा रिएक्शन हमारे लिए सही है, कौन सा रिएक्शन हमारे काम का है, ठीक है। देखिए इधर आप लोग, आपको दिख रहा होगा सबसे पहला वाला सवाल का ऑप्शन सोडियम क्लोराइड का विलयन है और इसकी क्रिया कॉपर धातु से करानी है। तो प्रतिस्थापन का मतलब है कि जाहिर सी बात है कॉपर बनाता है प्लस, तो एन भी बनाता है प्लस, तो प्लस प्लस को ही हटा सकता है। तो कॉपर जाएगा सोडियम को हटाने, लेकिन आपको मालूम है कि सक्रियता श्रेणी में कॉपर बहुत नीचे होता है, इसलिए यह अपने ऊपर वाले तत्वों को नहीं हटा पाएगा। तो इसलिए मैंने कहा आप सक्रियता श्रेणी याद करिए। तो कॉपर सोडियम को नहीं हटा पाएगा, इसलिए यह अभिक्रिया नहीं होगी, इसलिए यह अभिक्रिया नहीं होगी, ठीक है ना, ये ध्यान में रखिए। चलिए तो दूसरा सवाल देखा जाए, मैग्नीशियम क्लोराइड विलयन है और एल्यूमिनियम धातु है। मैग्नीशियम क्लोराइड का विलयन है और एल्यूमिनियम धातु है। ध्यान दीजिएगा आप लोग, मैग्नीशियम क्लोराइड का विलयन है और एल्यूमिनियम धातु है। तो सबसे पहले आप इसमें बताइए कि मैग्नीशियम क्लोराइड ऊपर है कि एल्यूमिनियम धातु ऊपर है, अर्थात मैग्नीशियम ऊपर है कि एल्यूमिनियम ऊपर है। देखिएगा हटाना किसको किसे है, एल्यूमिनियम जाएगा एमजी को हटाने, क्योंकि एमजी यहाँ पे है ना, ध्यान दीजिएगा। तो अगर एल्यूमिनियम ऊपर होगा तो एमजी को मार के भगा देगा, लेकिन आप सक्रियता श्रेणी जैसे ही याद करते हैं आप पाते हैं कि पहले मैग्नीशियम आता है फिर एल्यूमिनियम आता है। इसका मतलब एल्यूमिनियम मैग्नीशियम को नहीं भगा पाएगा, तो ये वाला रिएक्शन भी गलत हो गया, दूसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। चलिए जरा तीसरे ऑप्शन को देख लिया जाए। तीसरा ऑप्शन क्या है? फेरस सल्फेट विलयन एवं सिल्वर धातु। फेरस सल्फेट विलयन एवं सिल्वर धातु। तो देखिए फेरस सल्फेट, बताइए तो फेरस आयन किसे कहते हैं? फटाफट कमेंट बॉक्स में दीजिए आंसर, लाइव कमेंट बॉक्स नीचे चल रहा है, आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा? फेरस। तो रिएक्शन क्या है आपके सामने? फेरस सल्फेट विलयन और सिल्वर धातु। तो आपसे मैं पूछ रहा था कि आप मुझे बताइए फेरस आयन का फॉर्मूला क्या है, तुरंत कमेंट बॉक्स में छापिए, तुरंत। तो हम देखते हैं कि फेरस अर्थात आयरन दो प्रकार का आयन बनाता है, एक एफ ई टू प्लस और एक एफ ई थ्री प्लस। आपको कुछ आयन याद करने होंगे, ठीक है। मैं सोच रहा हूं कि एक दिन की क्लास जो है आयन और उनसे बनने वाले यौगिकों पर लाई जाए, तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? अगर बढ़िया कहना है तो बताइए, नहीं कहना है तो भी बताइए, और अगर कुछ नहीं बोलना है तो चुपचाप देखते रहिए। देखिए ध्यान से, ये जो एफ ई टू प्लस बना है इसी का नाम है फेरस, और जो एफ ई थ्री प्लस बना है इसका नाम है फेरिक। ध्यान दीजिएगा, तो जो हमारी सक्रियता श्रेणी होती है उसमें फेरस आयन होता है। कौन सा? फेरस। इसलिए यहाँ पे आपसे बोला गया फेरस सल्फेट। क्या बोला गया? फेरस सल्फेट, ठीक है। तो सल्फेट, सल्फेट देखिए दो प्रकार के आयन होते हैं सल्फर के, एक एस ओ थ्री पे टू माइनस और एक एस ओ फोर पे टू माइनस। जो एस ओ थ्री पे टू माइनस होता है उसे सल्फाइट कहा जाता है, जो एस ओ फोर पे टू माइनस होता है उसे सल्फेट कहा जाता है। तो अगर एफ ई भी टू प्लस बना रहा है और सल्फेट भी टू माइनस बना रहा है तो टू प्लस से टू माइनस कट जाएगा और केवल बचेगा F E S O four. और कौन सी धातु ली गई है? सिल्वर धातु। कौन सी ली गई है जी? सिल्वर धातु। देख लीजिए, तो बताइए क्या जो सिल्वर है वो इसको हटा पाएगा आयरन को? सिल्वर तो बहुत नीचे होता है, तो सिल्वर आयरन को हटा ही नहीं पाएगा, अर्थात ये भी अभिक्रिया ना ही होगी। याद कर लीजिएगा आप लोग, गांठ बांध लीजिएगा, दिमाग खोल लीजिए। तीसरा भी ऑप्शन नहीं है, तो बचा कौन सा? चौथा ऑप्शन बचा, तो वही होना भी चाहिए और वही होगा भी, लेकिन हम लोग जांच करेंगे तब तो बताएंगे।
देखिए दिया है सिल्वर नाइट्रेट विलयन और कॉपर धातु। सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर नाइट्रेट, तो देखिए आप लोग सिल्वर नाइट्रेट बनता कैसे है। ये जो आपका एजी भैया होते हैं ये प्लस आयन बनाते हैं, और नाइट्रेट को आपको याद होना चाहिए कि एन ओ थ्री पे माइनस होता है, तो एक एक दोनों के ऊपर है, इसीलिए जो हमारा फार्मूला है वो बन जाएगा ए जी एन ओ थ्री। क्या बन जाएगा जी? ए जी एन ओ थ्री। जैसे ही आप ए जी एन ओ थ्री देखते हैं तपाक से आप दौड़ के लाते हैं कॉपर। क्या लाते हैं? कॉपर धातु। कहाँ से लाएंगे कॉपर धातु? अपने घर में जो कॉपर का बर्तन होगा तांबा का ना, उसी को उठा लाइए और बैठ जाइए और इसी मोबाइल पे एक बार पटक दीजिए अपने, ठीक है ना, जिससे वो ए जी एन ओ थ्री से क्रिया कर लेगा। तो देखिए जरा, यहाँ पे आपने लगाया कॉपर धातु। जैसे ही आपने कॉपर धातु लगाया और सक्रियता श्रेणी आपने याद किया तो आपने देखा कि कॉपर ऊपर होता है और एजी नीचे होता है। कॉपर ऊपर होता है और एजी नीचे होता है। तुरंत ही कॉपर उठा धई पटकेगा एजी को, कहेगा भाग यहाँ से तुम, ध्यान दीजिएगा। और जैसे ही भगाएगा कॉपर अपना नाइट्रेट बना लेगा। और कॉपर कितना प्लस बनाता है जरा इस पर फोकस तो करिए। कॉपर बनाता है दो प्लस और एन ओ थ्री जो होता है वो बनाता है माइनस। तो इसके ऊपर एक लिखा हुआ है क्योंकि एक का ही माइनस है, और इसके ऊपर दो प्लस लिखा है तो इसका दो जाएगा इसके नीचे। देखिए जरा, सी यू के नीचे कुछ नहीं गया और एन ओ थ्री के नीचे चला गया कितना, ट्वाइस, ये बन गया। और प्लस में कौन भगा दिया जी? प्लस में तो भगा दिया बेचारे ए जी को, हैं, प्लस में किसको भगा दिया? ए जी को। तो ई रिएक्शनवा हो गया कि नहीं हो गया? अर्थात हमारे ऑप्शनवा में से कौन सा वाला ऑप्शनवा सही था जी? नंबर चार वाला ऑप्शनवा सही था, नंबर चार वाला। ये बात को ध्यान में रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और किससे रिलेटेड है जी? सक्रियता श्रेणी। मैंने आपको बता रखा था कि जो सक्रियता श्रेणी है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नहीं याद करेंगे तो ये आपको अक्रिय कर देगी। अगर आपको सक्रिय रहना है तो इसे याद करना पड़ेगा, ध्यान में रख लीजिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं, बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन। क्या लिखा हुआ है इसमें? कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से आपको असत्य कथन बताना है। तो इसमें अपचयन और उपचयन की बात कर रहा है। तो ये जो अपचयित लिखने का मतलब है अपचयन है। क्या है? अपचयन। ध्यान दीजिएगा, अपचयित लिखने का जो मतलब है वो अपचयन से है, और जबकि उपचयित लिखने का जो मतलब है वो ऑक्सीकरण से है। किससे है? ऑक्सीकरण से। ये बात को आप खोपड़ी में बैठा लीजिएगा। तो जरा चलिए एक बार अपचयन और ऑक्सीकरण के बारे में जान लेते हैं। एक बार ऑक्सीकरण और अपचयन के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए आप लोग, कुछ पॉइंट्स इनके बारे में देखिए, जैसे पहला पॉइंट, ऑक्सीजन का योग। अगर किसी में ऑक्सीजन जुड़ा होगा तो उसका ऑक्सीकरण होगा, और इसमें ऑक्सीजन पृथक, इसमें निकलेगा, ऑक्सीजन निकलेगा, याद रखिएगा। इसमें दूसरा नंबर हाइड्रोजन पृथक होता है, हाइड्रोजन पृथक होता है अर्थात हाइड्रोजन निकलेगा। क्या होगा? हाइड्रोजन निकलेगा, ठीक है। और इसमें हाइड्रोजन जुड़ेगा, हाइड्रोजन जुड़ेगा, अपचयन की प्रक्रिया में हाइड्रोजन जुड़ता है। तीसरा देखिएगा, जो आपका विद्युत ऋणात्मक अवयव होता है, जो आपका विद्युत ऋणात्मक अवयव होता है, कौन सा अवयव होता है? विद्युत ऋणात्मक अवयव होता है, उसका अनुपात, उसका अनुपात जो है वो बढ़ता है। क्या होता है? अनुपात बढ़ता है। और इस वाले में यही अनुपात घटता है, इस वाले में यही अनुपात घटता है, ठीक है। और इसमें विद्युत धनात्मक का ध्यान दीजिएगा, विद्युत धनात्मक, धनात्मक और ऋणात्मक का मतलब समझ रहे हैं, वही धनायन और ऋणायन। तो विद्युत धनात्मक का घटता है, क्या होता है? घटता है। और जबकि इसमें विद्युत ऋणात्मक का क्या होता है? बढ़ता है, ठीक है। जैसे मैं आपको एक रिएक्शन दिखा रहा हूँ, देख लीजिए जरा, तब मैं आगे बात करूँ। एक रिएक्शन लिखा है S N C L two plus H G C L two और तीर के बाद S N C L four और plus H G two C L two, ठीक है। तो देखिए इन सब में जो पहले नंबर आप लिखा गया है ना, यही है प्लस। तो प्लस वाला पहले कई ठो दिख रहा है आपको, एक ठो, और माइनस वाला कई ठो दिखा, दो ठो। इसमें देखिए प्लस वाला एक ठो है और क्लोरीन वाला दो ठो है। इसमें देखिए प्लस वाला एक आया लेकिन माइनस वाला कितना हो गया, चार। इसमें प्लस वाला दो और माइनस वाला भी दो। तो ज़रा देखिए कि इसमें माइनस वाला कौने से कौने में बढ़ रहा है, माइनस वाला। यहाँ देखिए सी एल है और यहाँ भी सी एल है। तो बताइए इसमें बढ़ा है घटा है, बढ़ा है कि घटा है? बढ़ा है ना। कौन वाला बढ़ा है? ऋणात्मक वाला बढ़ा है। कौन बढ़ा है? ऋणात्मक वाला बढ़ा है। अगर ऋणात्मक वाला बढ़ा है, क्योंकि सी एल देखिए पहले दो ही था, फिर कितना हो गया, चार। और मैंने देखिए यहाँ पे कहा कि विद्युत ऋणात्मक अवयव का अनुपात क्या होता है, बढ़ता है। यहाँ देखिए आप विद्युत ऋणात्मक अवयव का अनुपात बढ़ता है ऑक्सीकरण में। तो देखिए विद्युत ऋणात्मक अवयव बढ़ गया, पहले दो था फिर कितना हो गया, चार। मतलब ये प्रक्रिया है ऑक्सीकरण अर्थात ऑक्सीडेशन की। किसकी प्रक्रिया है जी? ऑक्सीडेशन की है। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा।
अब उसके बाद देखिए दूसरे वाले में यहाँ पे जो एच जी है वो एक है और यहाँ पे एच जी है दो है, तो एच जी एक से बढ़ के दो हो गया। जरा बताइए एच जी प्लस वाला है कि माइनस वाला है? एच जी प्लस वाला है कि माइनस वाला है? तो एच जी पहले लिखा गया मतलब प्लस होगा, ये बाद में है तो माइनस होगा, प्लस वाला है पहले है, तो एच जी बढ़ा मतलब आप बताइए धनात्मक बढ़ा कि ऋणात्मक बढ़ा? इधर धनात्मक बढ़ा। अब देखिए पिछले वाले में जब धनात्मक बढ़ता है, देखिए इस वाले में धनात्मक घट रहा था तो इधर क्या हो रहा था, बढ़ रहा था। बढ़ता है तो क्या होता है, अपचयन होता है। मतलब यहाँ पर क्या होता है, अपचयन होता है। यही तो है रेडॉक्स अभिक्रिया। क्या है? रेडॉक्स अभिक्रिया। ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों होता है रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों होता है रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। उदाहरण के रूप में आप इसको लिख सकते हैं। देखिए सी एल पहले दो था, कितना हो गया बाद में, चार, बढ़ गया। कौन बढ़ा? माइनस वाला बढ़ा, इसीलिए ऑक्सीकरण। इसमें देखिए प्लस वाला बढ़ गया, यहाँ से यहाँ तक, इधर से इधर जाने पे प्लस वाला बढ़ गया, मतलब अपचयन, इसलिए ये हो गई रेडॉक्स अभिक्रिया। और देखिए ऑक्सीकरण और अपचयन में कुछ बातें और मैं आपको बता देता हूं। जैसे ऑक्सीकरण की प्रक्रिया में इलेक्ट्रॉन निकलता है, इलेक्ट्रॉन निकलता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। इलेक्ट्रॉन निकलता है और किसकी तरफ प्लस चिन्ह में दिखता है? उत्पाद की ओर प्लस चिन्ह में दिखता है। किसकी ओर दिखता है? उत्पाद की ओर प्लस चिन्ह में दिखता है, प्लस चिन्ह में दिखता है। ये बात को आप दिमाग में भरेंगे, उत्पाद की ओर प्लस चिन्ह में दिखता है। इस वाले में इलेक्ट्रॉन जुड़ता है, इलेक्ट्रॉन जुड़ता है, इलेक्ट्रॉन जुड़ता है, ध्यान दीजिएगा, और अभिकारक की ओर प्लस चिन्ह में दिखता है। किस ओर प्लस चिन्ह में दिखता है? अभिकारक की ओर प्लस चिन्ह में दिखता है। ठीक है, ये बात को आप ध्यान में रखिएगा। मैं दो उदाहरण आपको दिखाता हूं। जैसे सोडियम है धातु, तो ये एक इलेक्ट्रॉन त्यागती है, इसका मतलब इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन था और इसने त्याग कर हमको दे दिया। तो जो चीज़ हमको मिलती है उसे हम उत्पाद कहते हैं, तो तीर के बाद लिखते हैं। और उसने एक हमको दे दिया तो उसके ऊपर कितना प्लस आवेश आ गया जी? उसके ऊपर आ गया एक प्लस आवेश, मतलब सोडियम आयन बन गया। तो देखिए इसमें इलेक्ट्रॉन उत्पाद की साइड में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तीर के बाद उत्पाद होता है, इसका मतलब ये ऑक्सीडेशन है। दूसरा देखिए, जब हमारे क्लोरीन भैया होते हैं, ये बनाते हैं माइनस, क्या बनाते हैं? माइनस। तो ये कहते हैं भैया हमको इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉन। तो हम कहते हैं ले इलेक्ट्रॉन, मतलब हम देते हैं। तो जो चीज़ें हम देते हैं वो होती है अभिकारक, और जो चीज़ हमको मिलती है वो होती है उत्पाद। तो हमको मिला सी एल माइनस, ये है उत्पाद, हमने दिया इलेक्ट्रॉन, ये अभिकारक। तो अभिकारक की ओर प्लस चिन्ह में है ना, तो अपचयन है। क्या है? अपचयन है। एक और याद रख लीजिए, एक और याद रख लीजिए आप लोग, क्या कि जब ऑक्सीकरण होता है उसमें आवेश बढ़ता है, ऑक्सीकरण में आवेश बढ़ता है, ये खोपड़ी में भर लीजिए, ऑक्सीकरण में आवेश बढ़ता है, ऑक्सीकरण में आवेश बढ़ता है। कैसे देखिए जरा, इधर एस एन टू प्लस है और तीर के बाद एस एन फोर प्लस हो गया, बढ़ा कि घटा? बढ़ा ना, बढ़ा, मतलब ये ऑक्सीकरण है। क्या है? ऑक्सीकरण। उसके बाद देखिए, अगर इस साइड में है आपका एन ए और इधर हो गया एन ए प्लस, तो एन ए इधर था, इसके मतलब इसके ऊपर जीरो था और जीरो से हो गया प्लस एक, बढ़ा घटा बढ़ा, मतलब ये भी है ऑक्सीकरण। क्या है? ऑक्सीकरण। दूसरा देखिए, अपचयन की जब बात करेंगे आप, जब इसको लिख लीजिएगा जो नहीं लिखे होंगे, आवेश घटता है, आवेश घटता है, ये ध्यान दीजिएगा आप लोग। मैं पूरा एकदम इसका ऑपरेशन कर दे रहा हूँ। ऑक्सीकरण अपचयन आपको इसके बाद पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, यहीं से आप समझ लेंगे। तो, तो आवेश घटता है। अब अगर इसका आवेश घट रहा है तो देखिए उदाहरण देखिए, ये सी एल माइनस था, तीर के बाद आप लिख दीजिए सी एल, तो इसके ऊपर माइनस एक है, उल्टा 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 लिख रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, गलत। यहाँ देखिए ये सी एल था और हो गया C L minus, C L था सी एल माइनस हो गया, तो सी एल के ऊपर था पहले जीरो, लेकिन हो गया माइनस एक। बताइए जीरो बड़ा है माइनस एक बड़ा है? माइनस एक बड़ा है ना, गलत बोल रहे हैं, जीरो बड़ा है, इसलिए घट गया। क्या हो गया जी? घट गया। ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये घट गया और अगर घट गया तो अपचयन हो गया। क्या हो गया? अपचयन। ऐसे ही देखिए, अगर हमारे पास एफ ई का तीन प्लस है और एफ ई का टू प्लस हो जा रहा है, अर्थात फेरिक से फेरस हो जा रहा है, घटा कि नहीं? घटा। इसका मतलब ये भी अपचयन है। क्या है? अपचयन है। जो सोडियम आयनवा अभी पीछे आपने देखा, इसी को उल्टा कर दें, सोडियम आयन से सोडियम लिख दें, तो इसके ऊपर प्लस एक है लेकिन यहाँ जीरो हो गया, घटा ना, प्लस एक बड़ा है जीरो, प्लस एक बड़ा है, याद रखिएगा घट गया, मतलब अपचयन है। तो बस आप इसको दिमाग में भर लीजिए, आवेश बढ़ता है तो ऑक्सीकरण और आवेश घटता है तो अपचयन, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने सवालों पे। इतना बहुत बात कर लिए हम लोग, इतना बात बहुत कर लीजिए। आप इस वाले को एक बार देख लीजिए, इसी की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी। ऑक्सीजन का योग हो रहा है, हाइड्रोजन पृथक हो रहा है। तो देखिए जरा, हमारे पास एक रिएक्शनवा दिया गया है जिसमें ऐसे कुछ लिखा हुआ है। एक बार मैं नीचे लिख देता हूँ इसको, जिससे आपको साफ साफ दिख जाए, अगर कम दिख रहा हो तो। P B O plus C तीर के बाद पी बी और प्लस क्या सी ओ। तो हम पहले बात कर लेते हैं ना, आप चले जाइए जरा पी बी ओ से पी बी तक। बताइए इसमें ऑक्सीजन हो रहा है पृथक, निकल गया ऑक्सीजन, कैसे कैसे निकला?
कैसे निकला जरा बताएँगे का हमको आप? पहले था पीबीओ, उसके पास ऑक्सीजन था, बाद में ऑक्सीजन वह दिख रहा है का उसके पास? नहीं, निकल गया तभी तो। अगर ऑक्सीजन निकल गया तो ऑक्सीजन निकलने वाले को देखिए आपने क्या कहा था, ऑक्सीजन पृथक किसमें हो रहा है? अपचयन में हो रहा है। तो इस बतिया को आप कहेंगे अपचयन। क्या कहेंगे? अपचयन। मतलब किसका अपचयन हुआ है इसमें? तो हम सीधे शब्दों में बोलें तो पीबीओ का अपचयन हुआ है। पीबीओ का क्या हुआ है? अपचयन। लेकिन जरा कार्बनवा वाले की बात करिए, इधर से इधर, पहले कार्बन बेचारा अकेला ही था, लेकिन उसमें ऑक्सीजन का क्या हो गया? योग हो गया। अब अगर योग हो गया तो एकर का हो गया जी? ऑक्सीकरण हो गया। क्या हो गया? ऑक्सीकरण। ये भी एक रेडॉक्स अभिक्रिया हो गई जी। मैंने कहा ना, जब ऑक्सीकरण अपचयन दोनों एक ही साथ होगा तो उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहेंगे। तो कार्बन का ऑक्सीकरण, पीबीओ का अपचयन। तो देखिए तो जरा, पहला आपका लिखा है सीसा अपचयित हो रहा है। क्या अपचयित हो रहा है जी? है सीसा कहाँ है आपके पास? आपके पास तो पीबीओ है, सीसे का ऑक्साइड है। सीसा तो बना है ना बाद में, आपको ध्यान दीजिए इधर, सीसा बाद में बना हुआ है, ठीक है, सीसा जो है बाद में बना हुआ है, अभी तो नहीं दिखा ना आपको, ध्यान दीजिए। उसके बाद देखिए CO2 carbon dioxide उपचयित हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे CO2 बना हुआ है, तो कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रही है। उपचयित कार्बन डाइऑक्साइड हो रहा है कि कार्बन हो रहा है जी? उपचयित का मतलब ऑक्सीकरण बताए हैं ना, तो कार्बन ऑक्सीकृत हो रहा है। तो देखिए पहल का वो ऑप्शन गलत, दूसर का वो ऑप्शन गलत। हाँ, कार्बन उपचयित हो रहा है, कार्बन उपचयित हो रहा है। देखिए कार्बन का ऑक्सीकरण हुआ कि नहीं हुआ? उपचयन को ऑक्सीकरण कहते हैं। तो कार्बन ऑक्सीकृत हुआ है मतलब ये वाला सही, ये वाला सही है। फिर लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है, देखिए जरा ये है लेड ऑक्साइड और इसका क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है, मतलब अपचयित हो रहा है। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो एक बार कमेंट बॉक्स में झोंकिए, अभी मैं फिर समझाऊँगा आपको, ध्यान दीजिएगा क्या हुआ इसमें। देखिए एक बार ध्यान से, पीबीओ से पीबी जाने पर ऑक्सीजन पृथक हुआ, निकल गया बाहर, इसका मतलब उसका अपचयन हो गया, क्योंकि आप इसको याद रखिए, इस सारणी को आराम से पकड़ लेंगे आप। दूसरा, जब आपने कार्बन का देखा तो पहले आपके पास कार्बन था, बाद में CO2 मिला, मतलब इसमें ऑक्सीजन का योग हुआ। अगर ऑक्सीजन का योग हुआ तो यहाँ जरा देखिए ऑक्सीजन का योग किस कॉलम में आ रहा है? ऑक्सीकरण वाले कॉलम में आ रहा है, तो ऑक्सीकरण हुआ, ठीक है, ये बात को ध्यान में रखेंगे। फिर उसके बाद देखिए कार्बन का ऑक्सीकरण और पीबीओ का अपचयन, लेकिन यहाँ उल्टा लिख रहा है, यहाँ उत्पाद की बात कर ले रहा है, उत्पाद की बात कर रहा है। उत्पाद थोड़ी ना होता है, जो अभिकारक है वो अपचयित ऑक्सीकृत होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों हो गए ऑक्सीकृत और अपचयित। तो कौन से ऑप्शन सही मिले आपको? सी और डी। लेकिन उसने पूछा, ध्यान दीजिएगा, कौन से कथन असत्य हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप सत्य तो पकड़ लेंगे, लेकिन इसने पूछा असत्य कौन से हैं, कौन कौन से हैं? पहला और दूसरा। तो इन चारों ऑप्शन में जो आपको एक दो तीन चार दिख रहे हैं, कौन सा सही होगा? पहला और दूसरा, अर्थात पहला ऑप्शन सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा जी?
पहला ऑप्शन सही होगा, first number, first number option सही होगा आपका, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपने इसको अच्छे से समझ लिया होगा, नहीं समझा होगा मैं कूट कूट के आपको बराबर कर दूंगा, और नहीं समझ में आया होगा तो एक बार मुझे आप बताइएगा कि हाँ गुरुदेव मुझको नहीं समझ में आया है, ठीक है। चलिए आज के लिए अगला सवाल जो आपके लिए होमवर्क रहेगा, होमवर्क, क्योंकि मैंने आपको इसको सीधे सीधे कॉपी में लिखवाया है। आयनिक यौगिक किसे कहते हैं और इनके गुण क्या हैं, आयनिक यौगिक किसे कहते हैं और इनके गुण क्या हैं। कितने गुणों को लिखना है? दो। तो आप दो नहीं चार गुण अपनी कॉपी में लिखेंगे। कितने गुण अपनी कॉपी में लिखेंगे जी? चार गुण लिखेंगे। जैसे एक इनकी भौतिक अवस्था हो जाएगी जो कि ठोस होती है क्योंकि इनके बीच प्रबल आयनिक बंध पाया जाता है। दूसरा इनकी विलेयता हो जाएगी, ये जल में तो विलेय होते हैं परंतु कार्बनिक विलायकों में अविलेय होते हैं। तीसरा ये समावयवता प्रदर्शित नहीं करते हैं, ये समाकृतिकता प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। उसका उदाहरण आप उसमें लिख दीजिएगा, ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। और इनके गलनांक और क्वथनांक बहुत अधिक होते हैं, इनके गलनांक और क्वथनांक बहुत अधिक होते हैं, ये भी इनके गुण ही है, तो आप इनको लिख दीजिएगा। और चाहिए तो इसमें रासायनिक गुण भी लिख सकते हैं आयनिक यौगिकों का, लेकिन ये लिखिएगा मत, भौतिक गुण लिख दीजिए, बहुत है। लिख के बताइएगा हमको, मैं इसीलिए आपको दे रहा हूँ होमवर्क में। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब आपको रिएक्शन दिख रहा है, दो रिएक्शन दिख रहे हैं आपको, इनका रासायनिक समीकरण लिखना है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा अपनी कॉपी में। पहला कहा गया लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं, लेड नाइट्रेट, तो लेड में जो है आपका लेड जो है हमेशा टू प्लस बनाता है, प्लस भी बनाता है लेकिन नॉर्मली टू प्लस बनाता है। अब नाइट्रेट है तो नाइट्रेट क्या बनाता है, एन ओ थ्री उसके ऊपर एक माइनस, तो लेड के ऊपर दो है जबकि एन ओ थ्री के ऊपर एक है, तो तिरछा नीचे आता है। एन ओ थ्री वाला पी बी के नीचे आएगा, पी बी वाला एन ओ थ्री के नीचे जाएगा, तो पी बी के नीचे एक और एन ओ थ्री के नीचे दो, तो एक का कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो हमारा जो फॉर्मूला होता है वो बन जाता है P B N O three twice. तो हमें एक काम करना है कि इस P B N O three twice को गर्म करना है, ध्यान दीजिएगा। तो P B N O three twice को हम करेंगे गर्म, तो देखिए P B N O three twice, P B N O three twice, और इसको हम करेंगे गर्म, इसको हम करेंगे गर्म, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, जैसे ही आप इसको गर्म करेंगे ये बना लेता है अपना ऑक्साइड, ये अपना बना लेता है oxide, P B O, lead oxide, lead oxide, और बनती है N O two gas, N O two gas, जिसको आप तीर के रूप में ऊपर दिखा सकते हैं, और साथ ही साथ निकलती है ओ टू गैस, साथ ही साथ निकलती है ओ टू गैस। अगर बैलेंस करना है तो इसको दो कर दीजिए, इसको भी दो कर दीजिए, और लेकिन इसको चार कर दीजिए। कितना कर दीजिए, चार। यहाँ पे ध्यान दे लीजिएगा आप लोग एक बार, इसको कितना कर देंगे आप, चार कर देंगे। यहाँ पे मैं एक बार फिर से इसको सही क्रम में लिख देता हूँ।
फोर एन ओ टू, और इसके बगल में आप तीर ऊपर की ओर दिखा देंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा आप। तो ये हो गया लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर होने वाली अभिक्रिया, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर नोट करेंगे। दूसरा रिएक्शन तो आपका जाना पहचाना रिएक्शन है, कैसे? नाइट्रिक अम्ल की क्रिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं। नाइट्रिक अम्ल का जरा हमको सूत्र झोंकिए कमेंट बॉक्स में, तुरंत झोंकिए, तुरंत मैं देख रहा हूँ कमेंट बॉक्स में कौन कौन उत्तर देता है, पता लग जाएगा कौन उत्तर देता है। तो जैसे ही आप बात करते हैं नाइट्रिक अम्ल की, एक सूत्र होता है एच एन ओ थ्री। तो ये एक अम्ल है, नाइट्रिक अम्ल, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, खाली अम्ल लिख रहा हूँ। इसकी क्रिया करानी है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम कितना प्लस बनाता है? दो प्लस। हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड क्या बनाता है? ओ एच माइनस। तो इसका दो इसके नीचे और इसका एक इसके नीचे, क्योंकि एक ही माइनस तो इसके ऊपर है ना, तो सी ए के नीचे कुछ नहीं जाएगा, ओ एच के नीचे चला जाएगा दो, जिसे आप बोलते हैं सी ए ओ एच ट्वाइस। तो इसमें लगा हाइड्रोक्साइड, इसका मतलब ये का है? क्षार है। तो देखा का आपने, अम्ल की क्रिया क्षार से करा दिया, लवण और प्लस क्या बन गया? जल बन गया। लवण और प्लस जल बन गया। कैसे बना? जौन अम्ल का यच था, बहुत ध्यान से देखिए, जो अम्ल का यच था, मैं अलग पेन से आपको इसको दिखा रहा हूँ, जो अम्ल का यच था वो क्षार के ओ एच को लेकर फरार हो गया और बना लिया एच टू ओ। कैसे? यच ने लेके भागा ओ एच को, तो यच जैसे ही ओ एच को लेके भागता है, देखिए सूत्र बन जाता है एच टू ओ। ठीक है, यहाँ पे दो करना पड़ेगा। तो कैल्शियम गुस्सा जाता है और कहता पकड़ एन ओ थ्री को, तो कैल्शियम कितना प्लस बनाता है, यहाँ देखिए दो प्लस, और कहता है पकड़ एन ओ थ्री को, तो एन ओ थ्री कहता है पकड़ना क्या है, मैं तो खुद ही आ रहा हूँ। तो इसका दो इस एन ओ थ्री के नीचे आता है, एन ओ थ्री के ऊपर माइनस एक है, इसका मतलब वो इसके नीचे आता है, तो सी ए एन ओ थ्री और ट्वाइस बन जाता है। आवेश याद रखिए, आपको यौगिक आसानी से बना लेंगे, एन ओ थ्री ट्वाइस और बीच में क्या लग जाएगा, प्लस। ये आपका रिएक्शन हो गया। बैलेंस भी है, बैलेंस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आप दो कर दीजिए बस। आपने आवेश देखा ना, सी ए टू प्लस बनाता है एन ओ थ्री एक माइनस, तो अदला बदली कर दिया हमने, जो एन ओ थ्री के ऊपर का माइनस था उसको इसके नीचे, जो इसके ऊपर का दो था इसके नीचे, सूत्र बन गया C A N O three twice, C A N O three twice. ठीक है ना, ये आपका रिएक्शन हो गया। चलिए आज का अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, आप इसको संतुलित करेंगे और मुझे बताएंगे, आप इसको संतुलित करेंगे और मुझे बताएंगे क्या करना है इसमें। बैलेंस करना है दोनों तरफ, बैलेंस करके आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, नहीं तो मैं कल की क्लास में सबसे पहला सवाल आपको यही सॉल्व कराऊंगा। ठीक है, हम लोग चलते हैं आज के अगले सवाल पर। यहाँ भी बैलेंस ही करना है, यहाँ भी तो बैलेंस ही करना है, तो मैं एक को बैलेंस कर देता हूँ, बाकी उसको आप होमवर्क के रूप में घर से करके ले आइएगा।
चलिए संतुलित करना है इसको, कैसे करेंगे आप लोग संतुलित, देखिए इधर ध्यान से। लिखा है reaction C six H twelve O six plus O two, तीर के बाद C O two plus H two O और प्लस में ऊर्जा, ठीक है। तो मैं ज़रा इसको अलग कलम से संतुलित करने का प्रयास करता हूँ, ठीक है, जिससे हमको अंक अलग-अलग दिखते जाएं, ठीक है ना। तो लाइए देखिए, कलम को बदलिए और शुरू हो जाइए। पहले तो आपको दिखा C six C H twelve O six, ठीक है। तो एक प्रकार से सबसे पहली कहानी आपको यहीं शुरू करनी है, क्या कि आपको छः सी ओ टू कर देना है, क्योंकि यहाँ छः कार्बन है तो छः कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ देखिए बारह हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो ही है, तो इसके सामने अगर छः कर देंगे, छः दूनी हो जाएगा बारह। और मैं एक बात बता दूं आपको, गांठ बांध लीजिए, जब भी गिनती लगाइएगा हमेशा सामने लगाइएगा, कभी भी नीचे मत लगाइएगा, किसी भी यौगिक के नीचे गिनती मत लगाइएगा। मैं आपसे बार बार निवेदन करूंगा, और नहीं सुनेंगे तो थप्पड़ भी मार दूंगा एक चमाट जम के, ध्यान दीजिएगा इस बात को। तो देखिए इधर, यहाँ पे आप सामने गिनती लगाएंगे हमेशा। कार्बन छः ठो चाहिए था, सामने छः लगा दीजिए। हाइड्रोजन बारह चाहिए था, दो था, दो छक्का बारह होता है, सामने छः लगा दीजिए। हमेशा गुणा करके बराबर करेंगे इसमें। और देखिए ये ऑक्सीजनवा क्या हो गया, छः दूनी बारह ऑक्सीजन यहाँ हो गया, यहाँ पे छः कर देंगे बैलेंस हो गया, छः कर देंगे बैलेंस हो गया, ठीक है ना। ये आपका बैलेंस्ड रिएक्शन हो गया। दूसरा देख लीजिए, N A plus C two H five O H, तीर के बाद C H three C H two O N A और प्लस एच टू। तो देखिए जरा इस रिएक्शनवा में हुआ क्या है, बहुत ही सुंदर रिएक्शन है, देख लीजिए। फिर मैं अलग पेन से आपको बता रहा हूँ। यहाँ से एच निकलता है, ये है एथिल एल्कोहल, क्या है, एथिल एल्कोहल, ध्यान दीजिएगा, ये है एथिल एल्कोहल, ठीक है, ध्यान दीजिए आप लोग। तो जो एथिल एल्कोहल है ये तुरंत अपना एच निकालता है इस धातु के द्वारा। वही आप सक्रियता श्रेणी इसमें भी देख लीजिए कि सक्रियता श्रेणी में जो बहुत ऊपर होते हैं इसके एच को भगा देते हैं और उसका स्थान अपने ग्रहण कर लेते हैं। तो एच बेचारा निकल गया बाहर, तो एच क्या अकेले रहता है क्या? नहीं, हमेशा एच टू के रूप में रहता है। इसीलिए तो बैलेंस करना है तो इसके सामने दो लगा देना है, इसके सामने क्या लगा देंगे, दो, और यहाँ पर आपको इसके सामने भी दो लगा देना है और सोडियम भैया के सामने भी दो लगा देना है। बाकी काम हो गया, खत्म खत्म। सी टू एच फाइव था, मैं आपको बता चुका हूँ सी टू एच फाइव को आप C H three C H two लिख सकते हैं, C H three C H two लिख सकते हैं, इसलिए यहाँ पे भड़कने की कोई ज़रूरत है नहीं कि सी टू एच फाइव उधर C H three C H two आ गया, क्या करें अब। अरे कुछ नहीं करें, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। ये बात को आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो इस तरह से आज की हमारी क्लास समाप्त होती है, जिसमें हमने आपको कुछ सवाल बताए, कुछ समीकरण बताए, संतुलित कराया उसको हमने, और कुछ कॉन्सेप्ट बताए जिसे आपने पढ़ा होगा और आनंद लिया होगा पढ़ाई का, और अपनी पढ़ाई को कम से कम दो कदम तो आगे बढ़ाया ही होगा। देखिए, छत पर से दो कदम आगे मत बढ़ा दीजिएगा, नहीं तो पता चला पैर टूट गया तो एक महीने के लिए एक कदम आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। ध्यान दीजिएगा इस बात को। सोते रहिए, उसी में बढ़ाते रहिए कदम को, ठीक है। चलते चलते आपको मैं कुछ आईयूपीएसी नाम दिए जाता हूँ जिसको आप लिखने का प्रयास करिएगा। देखिए आज के आईयूपीएसी नाम, गिनती करिए नाम लिखिए, गिनती करिए नाम लिखिए, गिनती करिए नाम लिखिए, नहीं तो खोपड़ी फूटेगी आप लोग की। एक ये भी बनाइए आप लोग, सब आईयूपीएसी नाम देख ताक के लिखिएगा आप लोग, कॉपी मैं कल चेक करूंगा आप लोग की। ये लिख लीजिएगा एच सी एच ओ। फिर आप इसका भी लिखिएगा, इसका बनाइएगा पहले विधिवत तब लिखिएगा, मैं आपको दे रहा हूँ भड़काने के लिए, आप इसका लिखिएगा। आपके लिए पांच आईयूपीएसी नाम हो गए आज, इनको लिखिए और आइए और कल मुझे बताइए। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपने इसको समझ लिया है तो दूसरे को भी समझाइए, क्योंकि ध्यान दीजिएगा ये जो विद्या है बांटने से ही बढ़ती है। ध्यान दीजिएगा, विद्या बांटने से ही बढ़ती है, पड़ोसी जलिए मत, उसकी मदद करिए, आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में। Tata, bye bye.